सिगरिट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है शाराप पीना सेहत के लिए हानिकारक है मिलकर जीएंगे देश को आगे बढ़ाने के लिए मैं इस बहुत महन है हमारा देश बहुत मान है हमारा देश बहुत मान है हमारा अधेश बहुत है हाथ दिखाओ तुम हमेशा लेट आते हो तुम बहुत बड़े राजा हो क्या जो राद बर शहर में घूमते रहते हो क्यों आते हो लेट बताओ दुक्रा है उसको देखो ए खड़ा हो कौन है वो तुम्हारा भाई है ना अरे दो साल से फेल होकर तुम आज भूस की क्लास में तुम्हें शर्म नहीं आती वह पढ़ाई में नमबर वन है हर काम में नमबर वन है तुम उसके पैर की जूति के बराबर भी नहीं हो बेवक्यूफ कहीं के गुटने के बल बैठो बैठो गूटने के बल और दुपैड तक उठना नहीं अगर उठ गए तो तो तुमारी हड किताब कहां गई पुलीस वाला कुमार लेके गया है वो इतने असानी से वापस नहीं करता आप अगले हफते ले जाए चुटी हो गई क्या रोज-रोज किताबी लेकर जाता है क्या करता है लगी का पाट तो पढ़ा नहीं जाता और वो किताबे पढ़ाते हैं अभी से जिंद पताया ना तो छोड़ूँ अनि चलो स्कूटर पर बैठ हो मुझे घर जाने का रास्ता पता है पापा स्कूल में टीचर ने उसको मारा था इसलिए वो नराज है यह सुनना वह तेरे पापा है फिर तू स्कूटर पर क्यों नहीं बैठा आप वह मेरे पापा नहीं है कि जिन्दगी बहुत कटिन है आगे बढ़ने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है और हम सबको मेहनत करनी चाहिए अच्छी तरह पड़ो ध्यान से अच्छी नंबर लाया है वह उसको तो पापा पड़ाते मुझे पड़ाने वाला कौन है अपने सुना अपने सुना इसने क्या कहा आपका बेटा पड़कर कलेक्टर बन जाएगा पर यह तो बेकारी रह जाएगा तुमारा लड़का मेरा लड़का क्यों बोलती हो मुझे नहीं समझता है और मुझसे दूर रहता है हो मैंने गलती की बहुत बड़ी गलती की अपनी मा के बात सुनकर मेरा दिमाग खराब हो गया था जो मैंने दुसरी शादी कर ली हर काम में मेरंट करने की जरूरत पड़ती है मुझे बड़े बैटे का महुट डर लगता है उसके पिता जी शराप पीकर मार पीट करके जिन्दकी क्या होती है जाने बिना ही कम उम्रब में मर गए कहीं ये भी अपने बाप की तिरह नबन चाए इसी बात का डर लगता है बोलो न वो सुधर जाएगा न तुमको चिंता करने के कोई जरूरत नहीं है उसका पूरा खयार रखूगा मैं तुम फिकर मत करो, मुझे पे विश्वास रखो पापा मुझे स्कूल में टीचर ने मारा और घर में माने भी मेरी पिटाए की मुझसे कोई भी प्यान नहीं करता पापा अगर आज आप जिन्दा होते तो मेरा ये हल नहीं होता क्यों पापा आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए मुझे सब डाटते हैं मुझे बहुत बुरा लगता है अब मैं जीना नहीं चाहता पापा ए सुनो जो टीम जीतेगी उसे हम मदरास लेकर जाएंगे और उसे वहाँ पर गवर्नर के हाथों कप मिलेगा सर आप चिंता मत कीजिए हमारी टीम ही जीतेगी अरे मैं भी तो मदर मदरास जाने वाला हूँ पापा किसने काहा तुम से अगर हम खेल में जीते तो हमें मदरास में कवर्नर कप मिलेगा और सब कुछ टीवी और पेपर में आएगा जरूर आएगा विटा सब पेपर में रख लेंगे सब मिलके जीतेंगे इसलिए स्कूल में रखेंगे पापा पापा यह क्या बार बार पापा पापा चिला रहे हो अगर कप मिलना होगा तो मिल जाएगा अब चुप चाप सोजाओ आप सोजाएए चोटे को चटाई पर सुलाना है मैं ले आता हूं तुम उसको तंग मत करो अब चुप रहेंगे तभी इन दोनों में प्यार बना रहेगा अरे लड़का चोटा है इसलिए आराम से जीच जाओगे तुम लोग यह मत सोचना वह बहुत ही खतरनाक है अगर तुम मेरी बात मानोगे तो शायद जीत जाओ दाएं हाथ के शोल्डर के नीचे इस जगह पर मारना वहां की हड़ी तूटी है और उसमें प्लेट्स लगी है मारने के बाद उससे वहां पर पकड़ोगे तो बहुत दर्द होगा और उसकी ताकत खतम हो जाएगी यह सब तो मुझे क्यों कह रहे हो क्योंकि मुझे तेरी बहन से शादी करनी है अबे चलना तुझे जीतने का राज बता रहा हूं चल जाओ अगर तु जीतेगा तो अपनी बेटी से तेरी शादी करवा दूंगा रो मत तुम जीतोंगे जरूर पापा कह रहा है ना तुम जरूर जीतोंगे यह मैं शादी में जा रही हूं खाना बना कर रखाए तुम दोनों खा लेना घर से बाहर मत निकलना घर पर ही खेलना समझ गया यह सुनों हम लोग शाम तक वापस आ जाएंगे मां जी हम राजेस की शादी में जा रहे हैं अपना खायल रखना ते वक्त तमबाखों चुना लेते आना ठीक है ने भी हर से पैसे लेकर आई है ना कल हम लोग ने जो कबड़ी में चारा उसका कारण तेरा भाई है पता है तुझे दाएं हाथ के शोल्डर के नीचे इस जगह पर मारना वहां कि हटी टूटी है उसमें प्लेट्स लगी है मारने के बाद उससे वहां पर पकड़ोगे तो बहुत दर्द होगा कल तू रो रहा समझा क्या घर में कदम रखेगा ना तेरे हाथ पर तोड़ दूँगा कल तू हस रहा था ना ले अब तू रोएगा मैं पापा से बहुत प्यार करता हूं मेरे पापा की फोटो बशेलiko अब तू रहा है और में बहुत खुश बाप्मा बाप्मा मुझा करें बाफ्मका, बाफ्मका सब्यक्राइं मुझे भूले मुझें निए सब्कसदिता है मुझें निए पाचए देना आरे कोई बचा मुझे बचा बचा को मुझे पाइंच करोण का चंदा दिया है तब जाकर मुझे एलेक्षन के लिए तिकट मिला है सोना चौधरी इंडेपेंडेन खड़ा हो रहा है क्योंकि उसे पार्टी ने टिकट नहीं दिया है उसे उसके जाद के वोट जरूर मिलेंगे अपने एरिया में वह बहुत ही फेमस है उसके पास करोड़ों रुपिये हैं और उसके पीछे गोवर्धन है अगर वह खड़ा रह रहेगा है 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 वह मानने को तयार नहीं है ठीक है उसकी गाड़ियों बैठो चलो उसको गुस्ता क्यों कर रहे हो क्यों मार रहे हो मुझे इस घर से कुट्टा भी बाहर नहीं जाना चाहिए पाप आपने ममी को क्यों अचलो आप पियुक्नियोंग आप आप में दोनो दोनो पी है रवन्ना मैं खड़ा नहीं हो रहा हूं तुम्हारे कहने के मुताबिक मैं अपना नाम वापस ले रहा हूं हलो सेक्रिठी दे रहा हूंना क्यों डर रहो कितने दिन बचाओगे तुम मुझे रमना किस्षका से मारेगा किसी को कुछ नहीं पता नहीं गोबरदन मैं रमना के दुम्हें बना दूदँगा मिनिस्टर जिंदा रहूंगा तब मिनस्टर बन पाऊंगा ना मुझे नहीं यहीं पेदा हुआ मैं फैन्युद्फ यहीं प्यार्य कर देखो। सालजारों तुरफ देखौला रमना रमना यहीं डेखाव.. इससे पहले कि वो मुझे मारने की कोशिश करें, हमें उसे खत्म कर देना चाहिए भाई, वो गाड़ी से बाहर आ रहा है, गाड़ी उधर लो उसको फोन कर और बोल मुझे शाम को मिले गोवर्धन आज जिन्दा नहीं चुरूंगा तेरे आज तो, मारो अज़ए आज़ए अज़ए पांची को नहीं चुरूंगा, यह वो चोटा दरका है, उसे गोली चलाना है क्यों सिखा रहा है भाई आप से कुछ बात पात है इसको स्कुल छोड़ दे आप मेरी बात सुनो मेरा आदमी रोज दारु पेकर मुझे मारता है आप उसे मार डालो आडिटर आडिटर आ रहे हैं नाच कर पता नहीं उड़ कर जाएंगे कहां पर जाना का रहे हैं साले अभी तुम लोगों को सबक सिकाता हूं जाओ रमना सर के दस्ते कर लेके आओ टिं आओ खाओ अरे चलो खाना खाले ते हैं हाँ जलो भी टार प्रें के शाप के खाना खाने से पहले तुम खाना खाऊगे थोला तो सबर रखो बस आते ही होगे मेरे को देख खाव खाव भाई नमस्ते मैं ऊपर आ रहा हूँ ऊपर आये डान को पकरने के लिए 11 मुलकों की पुलिस ढून रही है मगर डान को पकरना मुश्किल भी नहीं है और नामुम्किन भी नहीं है भाई आप मदरासी हैं क्या रहे इतनी मेहनत करके मैं हिंदी बोल रहा हूँ फिर भी तुमुझे मदरासी कह रहा है आपके हिंदी बोलने की स्टैल से मैंने पहचान लिया भाई पहचानने से क्या होता है मत्रासी लोग बहुत बड़े खिलाड़ी होते काम बताओ मैं दस दिन से यहां पर आ रहा हूं मैं रमना भाई से मिलना चाहता हूं पर उनसे मिलनी पा रहा हूं वो तो आते हैं और चले पूरी कहानी बताता हूं आओ क्या बात है भाई आप तो रमना भाई के राइट है फिर भी ये सडेली स्कूटर चला रहे हैं तुम बार बार मुझे रमना का राइट हैंड मत कहो अगर उनके आदमियों ने सुन लिया तो मेरा राइट हैंड निकाल देंगे उसके बाद मैं एक हाथ से स्कूटर कैसे चला पाऊंगा तो आप गुरूप में करते क्या हैं अगर इज़त से सीधी सीधी भाषा में कहें तो मैं इस गुरूप का गुलाम हूँ गुलाम तो आप लगते नहीं हैं इसी मुंबई में छे साल पहले पानी पूरी का ठेला लगा कर चैन से जी रहा था प्लेट और पानी पूरी देना तो यह क्या है पानी पूरी को रसगुला समझ कर एक के बाद एक मूं में डालते चा रहे हो जिंदगी में कभी पानी पूरी नहीं देखी क्या चलो लो पैसे निकालो अरे मैं सेक्रेटरेट में बाबू हूं हाँ आधा अकट रहे ना पर कान खोल के सुन ले यहां दूसरा पानी पूरी वाला ज़रूर आएगा देखो तेरे सामने ही आएगा यह देखा गया हीरो का इंट्रोडक्शन है क्या तेरी आख मिर्ची पूर्डर डाओ दूगा फोकट की पानी पूरी खाके गर में दिखा रहा अगर कोई शमस्या आ गई ना तो हम अंदर खुसकर दुकान लगा लेते हैं तुम यहां समस्या मत खड़ी करो चलो जाओ यहां से निकल लो नहीं जाओंगा मैंने पुलिस को 5000 रुपे दिये हैं वो दे दो चला जाओंगा अरे बापरे फिर क्या हुआ दिखने में तो लल से हटाओं कैसे मुझसे पानी पूरी खाने के लिए रामाना गुरूप के आदमी आते थे मैंने सोचा उनसे मिलकर यह मामला निप्ता लूँ यह हमारे गुरूप के लिए चोटा काम है जाओ जाकर कोई बड़ा काम लेकर आओ भाई साब मैं चाहूं भी तो दाओ इब्रह भाई साब वो मुझे चाकू दिखा रहा था आप उसका चाकू उससे छीन कर उसके शरीर से खून निकाल कर उसी को दिखा देना आपके पैसे पहुंच जाएंगे ठीक है बाबू तु यह काम कर दे ठीक है बाई अब बताता हूं तुमारी कितने भी पानी पूरी खाओ ले तक आया क्यों नहीं आ गया है जल निकल यहां से चाड़ता मुझे चाड़ता मुझे पैसे लेके आया हूं यह लिजे भाई साब और बहुत पानी पूरी के पसे पास पानी पूरी वाले के पास इतना पैसा कहां से आएगा आपको साफ साफ कहना चाहिए था ना मैं आपसे काम ही नहीं करवाता जब दस्ती बुला लिए आपको भाई साफ जैसा ही इसने मुझे पीटा आप भी इसने पीट कर मुझे यहां से जाने दो यह कुछ जादा ही बोल रहा है इसे अपने पास रखो और जब तक तीन लाख रुपे वसून ले के लिए मुझे वहां पर रख लिया है यह भाई साफ का नाम है नहीं इसलिए बॉंबे में ही सेटल हो गये है अगर इससे खाकर मूड बन गया तो मुझे लणकी लाने के लिए कहने लगें तो बिंडी डाल देना उससे तो उनका दिमाग तेज हो जाएगा जब तक वो बेवकूफ है तभी तक हम लोग सेफ हैं तो मिक्स डाल में बना दो अच्छा एडिया है लेकिन उससे उनके पेट में गैस हो जाएगी और हम लोगों के नाक के बाल जल जाएंगे तो फिर लॉक में फोटो निकाल लेता हूं थोड़ा और उपर लीजे भाई तो यह आपका राज मैं तो यह कह रहा था कि आपके खाने के बाद सब लोग खाते हैं यह पता चल गया तो मेरी इज़त विज़त नहीं करते कहीं मैंने खाने में जहर तो नहीं मिला दिया यह सोचकर पहले दो चुक जाएंगे नहीं दो लाग चार हजार रुपए हो जाएंगे सही कह रहे हो पर एक बार भागनी की कोशिश किते ना तो चार हजार रुपए उन लोगों ने और चड़ा दिये चूचू करके कुट्टे को मत बुलाओ चलो कोशी शराब लआयओ मैंने दो नहीं लै गया अए यह क्या ले ख़िपस एकदम नरम हो गया है अर चिकन विकार नहीं ला सकते थे क्या अकल नाम की चीजी नहीं तुमारे अंदर अधर तों के यह तो नहीं सोचरहे हो के मुफठ कि शराब पी रहा हूं और उपर से चिकन चाहिए इन सब के लिए मुझे पैसे देना चाहिए यही सोच रहे हो ना मैं वैसा कुछ भी नहीं सोच रहा हूं क्यों उससे भी ज्यादा गीरा हुआ वह सोच रहे हो देखो भाई मुझे हर हाल में रमना से मिलना है मेरी बात मानो चोटे मोटे कामों के लिए उसका एक एक असिस्टेंट है जो सारा काम समालता है मैं उससे तुम्हारी तकलीब बता दूँगा तुम चार हजार रुपे दे दो मैं उससे कह दूँगा तुम्हारा काम निप्टा देगा मैं ऐसा नहीं कर सकता भाई मैं उनको अपनी तकलिफ खुद बताना चाहता हूं जैसे बंदर बार-बार पेड़ में चड़ने की कोजिस करता है वैसे तुम भी रामाना रामाना लगा के र अपनी परशानी मुझसे बोल वहां जाने की मत्तों तुम ना यह ले तु यह नारू पी और चिपस का पी ले यार ढहर आ यह आपकी शेप्टी के लिए आपकी गाने आप चला है तो मैं डर गया आपक्यू डर रहा है यह लीजह पकड़ें क्या पकड़ें मुझे गन के दिखा रहे हैं सर आपके घर के सामने जो सिक्योटी है बहुत ही वीक है सर घर के सामने खड़े उकर गप्पे मारते रहते हैं पीछे की तरप कोई ध्यान है नहीं देता कंपाउंड में एक बड़ा सेनारियल का पेड़े जो सीधा आपकी बाल का नीदक आता है उस पे अगर एक पाइप लगा दिया जाए तो सीधे आपके बातरूम में पहुंच सकते हैं यहां कर देखिये जरा लेकिन बातरूम बड़ा अच्छा बना है मैं तो अच्छा आद्मी हूं सर इसलिए आप बच गए आपका दुश्मन होता ना तो सीधा शूट कर देता औ लेकिन मिल नहीं पा रहा था इसलिए रात को नारियल का पेड़ बातरूम यहां तक आ गया सर सॉरी सर कल ऑफिस में आकर मिलो सर थैंक यू सर इसको लेकर जाओ पहले मटन ले जाओ फिर सबसी ले जाओ अब इसको ले जाओ क्या हुआ चेहरे बारा क्यों बच गए अब रमन्ना मेरे पॉकेट में रमन्ना कोई मिठाई है क्या जो पॉकेट पर रखके ले जाओ सच बताओ मुझसे छुपा नहीं सकते तुम्हारी श इसको पालते हैं अगर गोडा लंगड़ा हो तो लोग उससे सीधक गोली मार देते हैं सर मुझे खाना नहीं बनाना आता ये बात तुन्हें पता चल गई तो वो लोग मुझे गोली मार देंगे मुझे बचा लिजीए सर मैं कोशिश करूंगा मैं क्या पूरे हिंदूस्ता नहीं तुम्हें बदल दूगा बिहार आसाम कश्मीर अफदानिस्तान जैसे आप काएंगे वैसा रख लूगा सर यह फोटों को मत दिखाएगा सर ठीक है तुम्हें काम करो यहां से पांच किलो मीटर दूर सीधे चलके जाओगे तो अन्ना की दुकान आएगी वहां से मसाला का वक्त दें तो सारी चीज़े मैं यहीं दिला सकता हूं मुंबई ट्राफिक के हिसाब से यह सब लाने में धाई दिन लगेगा आप यह जबजान बुचके कर रहें ना सर मसाला दो सकाने वाला तुरंट जलेवी तो खाई नहीं सकता सर और अगर खाएगा भी न सर तो उस बोलो मेरी दुनिया बहुत छोटी है उससे मिलने से पहले मेरा कोई नहीं था उस से मिलने के बाद मेरी दुनिया ही बडल गयी सर सर उसने सिर्फ मेरे लिए चनम लिया है वही मेरी सब कुछ है और मेरी सांसों और मेरी जिन्दगी का नाम है अंचली तू चांद है मेरा दूर ग्या है तेरा ये जमा क्या तेरी है और यू लोग की मूर्दी है एंजो लाबली एंजो स्वीटी एंजो एंजो तू बारिश की बुदों के जैसी एंजो हर आदा तेरी नहीं लगे कॉफी में है टॉफी जैसी तू हर जगर की मस्ती है लबबंद है कामोशी है मुड़ के तू आद चलवा दिखा जा एक दिन जब तू मूड़े भी ना ही इधर आएगी ओचाना में तू मेरे हां करीब मेरे बास रुक जाएगी ये सारी दुनिया तू अब मान मेरी बात है जो हुः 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 सतारा है तू है जो एक छरपरी है तू अधेरे में जब कभी भी आएगी फिर एक दिन हाथो ए आखो ही आखो में जब भी आपस में बाते करें जाना एक दिन हम माने ले क्यों ना ये तेरे बिन एक पल भी जी ना पाऊं मरता हूँ अब तेरे बिन मैं मैं तुझे को कभी भी भूला नहीं तेरे बिन ये दिन कभी बीता नहीं तू ही मेरी है जाने मन तेरे बिना भी क्या जी ना अब आजाओ मिरी जान ना थर्साओ जन जान अब बाहों में आके तुम समा जाओ ना ये सांसे तेरी है ओ एंजल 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 इन जो हर अदा तेरी नहीं लागे जो हर ये संकते है बेमार जाओड़ डी गड़ा जाओगी आँद वर्साओ आख जाओग मेळडों भी मेरे नहीं उसके डाओड़ ना तो इस तरह से खेलो के तो जी चाहोगे तेरे हर एक पंच में बहुत जोश होता है इसी तरह खेलते रहोगे तो नैशनल गेम्स में जरूर जीतोगे बचा कॉमनवेल टेशन गेम्स ऑलिम्पिक माइक माइक इन सबसे जीतने के बाद ही कल के सेलेक्शन में मेरा नाम आ सकता है डाउट की बाद तो नहीं यह पर एक छोटा सा डाउट है क्या डाउट है तुझे लगता है कि मैं तुझे अच्छी कोचिंग दे रहा हूं माइक यह आप कैसी बात कर रहे हैं आप बहुत बड़ी कोच है आपकी ताकत आपको खुद नहीं पता यह बात अभी मत कहो जितन अजली बाइ मंजू थैंक यू तो तुम मैं घर पा रही हूं गुरू जी घर पर क्या कर रहे हो अपने लिए ओमलेट बना रहा हूं गुरू जी लाइट मेट कैटेगरी शुरू हो गया और तुम आपको बना रहे हो तुमारी कैटेगरी के बॉक्स अगये चिंता भद यह पहुंचाओंगा तुमारी मैंने देखा नहीं गल्ती हो गए तुम अंध्य हो क्या इस हाइली रिडिक्यूलिस तुमें जरा भी अकल नहीं है क्या मेरे सारे खौब मेरे जिंदगी थे सब कुछ खौब कागस से बने हुए मामूली घर के लिए इतना क्यों चुला रही हो हाँ वोट कागस का घर है इससा मॉडन हाउस मिनियेचर पता है सुनिए आपका लेक्चर सुनने के लिए मेरे पास टाइम नी है जब फ्री हो जाओंगा तब बताना सिखनेचर क्या होता है म मैं एक आर्किटेक्ट हूँ आज 10 बजे मार्क बिल्डर से मेरा इंटर्व्यू है यह प्लान सिलेक्ट हो गया तो मुझे अपॉइंट कर लिया जाएगा मेरे करियर को तुमने खराब कर देया है हलो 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 देखिए आप रोह यह मत सब लोग देख रहे हैं मैंने कहा ना म इंटारे अहां बोलो जोई नहीं नेक्स्ट मेरा नंबर है क्या कुरू समझ में नहीं आ रहा एट बाइसिक्स डबल डॉट लेजे हो गया देखा मेरा कमाल यह देखो कैसा है बढ़िया है न बापरे कहां पार्किंग तो फर्स्ट फ्लोर में है किच्छन बदल गया अब मैं क्या करो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है सब नहीं जाओंगी मैंने अकर यह मौडल दिखा तो वो लग मुझे पेवकूफ समझेंगे अपना मूबल रखो और तेरे साथ चलो आओ तुमने मरवा दिया मुझे जाना पड़ता है सार वहां के लोगों को माकान खाली करके होटल में जाना पड़ता है या तो पाजी निकलने तक फर्स फ्लोड पे रहना पड़ता daucoming आप बोलो ना क्या होगा इसलिए गेरेज भी फॉस्ट फ्लोर पे बनाया है आपने धर्मेंदर की पिक्चर मा दे कि जट्ट यमला पगला दीवाना और अब इतनी सी बात न जाना कि वो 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 मेनू प्यार कर इंदिया सर आपको पता है उसमें कार पार्किंग कहा थी सबसे बड़ा उसूल है कि हमारे प्रोडेक्ट में हमेशा बदलाव आते रहना चाहिए कलर बदलना चाहिए रंग बदलना चाहिए जहां तक घर का मामला है वो आरामदायक होना चाहिए और सुरक्षित भी इसलिए मैडम ने बहुत ही सोचने समझने के बाद ही ये डिजाइन बनाई है सर क्यों है न कि गुरुजी गुरुजी मैंने जान भूझ कर तुम्हारा आइडियो पसंद आया कल सुब अपॉन्मेंट लेने के लिए बुलाया है मुझे यकीन नहीं हो रहा है एंक्यू सो माच जो मैंने तुम्हें गाली दे थी उसके लिए इस कंपनी को जॉइन करना मेरा ख्वाब था मुझे कॉंग्रेट्स नहीं कहोगे कॉंग्रेट्स मेरा सपना था कि बॉक्सिंग का नेशनल चेंपियन बनू उसी का सेलेक्शन था आज वहीं जाने की जल्दी थी सुबहें तभी तुम्हारा मिनियेचर गिर गया सेलेक्शन का टाइम खत्म हो गया मैं सेलेक्शन में नहीं पहुँच पाया इसलिए मेरा ना चांस नहीं है लेकिन मैजिक हुआ ना उसी तरह यह भी होगा चलो मेरे साथ कि मजब माफ कर दीजें कुछ मत बोलो कितनी बड़ी ऑपरचुन्टी मिस कर दी मालू मैं ऐसा मौका दोबारा नहीं आता सर इसमें अर्जुन के कोई गल्ती नहीं वह मेरे कारण यहां नहीं पहुंच पाया मैं बताती हूं पहले यह बताए इसका कोई चांस सेलेक्शन कम मैडम भी बचिए यह क्या कोई मिनिस्टर है इसके लिए वापस अनौंस्मेंट करेंगे यह क्या कोई स्कूल है लेट हो गया बोलकर सड जुका कर खड़ा हो गया अभी मैडम कहा मिलेंगी ऑफिस में मैंने बात करके देखा उन्होंने मना कर दिया है वह अभी वेट उसका फ्यूचर खतम हो जाएगा तुम बच्चों की तरह बात करी हो रूल्स के मुताबिक कुछ नहीं हो सकता नैशनल एंथम के वक्त किसी को हिलना नहीं चाहिए यही नियम है ना लेकिन कोई चाकू लेके आये तो नियम का पालन होगा रैड सिगनल के वक्त सभी या रुग जाती है यही नियम है ना पर एब्रिकेटब के लिए यह नियम लाग Veterans does लिए अ कॉते हैं कि इस सारी नियम लोगों की भलाई के लिए है ना मैडम मैं, उठो, प्लीज दया कीजे मैडम, उठो, ये क्या कर रही हो, चाहूं दे दीजिए मैडम, प्लीज, उठो, आप मुझे अपनी बेटी समझ कर, मेरे मदद कीजे, किसी के भी सपने तूटने नहीं चाहिए, उसका फीचे खराब हो जाएगा, प्लीज, मैडम, प्लीज, थाइज़, मैम, थाइज़, महांकि वाज़, मुझे तूटने नहीं हो तो, ये क्या हो रहा है, अर्जुन, वो फेर पकड कर रोके हो रही है, कोन है मैं? लावाल इंचली, अंचली, मेरी प्यारी, अंचली, तेरी एक जलक मेरी जान है, अंचली सबार अंजली, अंजली, मैं हुँ तेरा अंजली, तु और मैं इक ही हैंजली सोच ले वो दिन, जब मेरे साथ तू थी, सद मेरे क्या हूआ था, कैसे हम थे अकेले, हम घुमे ते अकेले अभी तु दूर क्यों है, खामोश भी तु क्यों है, मैं ही हूँ जनम तेरा, कुछ मेरे लिए सोचाओ, गाना तुम वही गाओ, ये दिल है तेरा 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 रे सुन्जरा रे, सुन्जरा रे, सुन्जरा रे, सुन्जरा रे, मेरा तु ये, धड़के तुझ में, जीना मुश्किल तेरा तिन रे हाँ के मच को तुचुमरे, मद होश को करेंगे चुमरे, दिल में तेरे ना सभाओगी, कहसास तुझो दिलाओगी, खुशे आओ मच को मिल जाएगी, खुशे आओ बहारे नाएगी, कद में तेरे होगी, खुशे तेरे को खुशे ना जाएगी अंजली, अंजली, मेरी प्यारी अंजली चोटी सी वो नजर, जो जुड़ गई मेरे यार, तुझे से तेरे प्यार का अजर, तेरी मीठी मीठी अलफाजों का दिल करता है अब और क्या दू, बोला क्या चाहिए, जो भी तो ढूल जानम, तुझ को बोल देना, बिन पंको क्या उड़ू मैं, ना देखू तो मारू मैं, तुझी तो मेरी साथी, अच्छा हम उड़ लेंगे रहे सुन जरारे, सुन जरारे, तुझी साहिए, तुझी मनजली जोटी सी वो नजर, जो जुड़ गई मेरे यारा, तुझ से तेरे प्यार का अजर, तेरी मीठी मीठी अलफाजों का दिल करता है अब और क्या दू, बोला क्या चाहिए, जो भी तु ढूड़ जानम, तु बुझ को बोल देना बिन पंको क्या उड़ू मैं, ना देखू तो मारू मैं, तु ही तब मेरी साथी, अब चल हम उड़ लेंगे रहे मेरे पासा, आना पासा, बाहु में आ, आ समाजा मेरा दुलिये, धड़के तुझ में, जीना मुश्किल, तेरे बिन रहे आखे मचको तुछ उड़े, मदे होश हो करेगे चूबले तु मेर तेरे ना सभाओगे, एहसास तुझ रोड़ राओगे खुशिया मचको मर जाएगे, खुशिया बहारे दाएगे अदु मेर तेरे होगे खुशिय, तिलको खुशिया मर जाएगे अजली, अजली, मैं हूँ तेरा अजली उस लड़की ने एग्मोर में रहने वाले चर्मन विश्वनातन से एपटमें ले लिया है, तो फिर तुम कन्नोर में रहने वाले वाले वाइस चर्मन बालकृष्ण से क्यों मिलों यहां से एग्मोर जाने में तीन घंटे लगते हैं, तब तक काम खात्म हो जाएगा, टाटा बाई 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 बोलके वो मुंबाई पहुंचाएगी इसलिए कन्नोर चारो, आने चाने कर ट्रिप मिलेगा, तीन दिनों तक हम दोनों साथ रहेंगे मैं और वो, वो और मैं, मौका देखकर I love you बोल दूगा इतने दिन तो बॉक्सिंग में ही एम्बिशन थी तुमारी, लेकिन अभी एक लड़की को देखते ही, लव हो गया तुम्हें स्टेडिमाइन क्यों नहीं रखते हो, सोच क्यों बदलते रहते हो, क्या करना है पहले टाय करो अब जाए बदलते हो, यह जाए पापरी आंजली की चंटी दिखाई दे रही है क्या करो अंजली, मुझे नीद आ रही है, ऐसा करो लाइट बंद कर दो, मैं थोड़ी दर पढ़कर फिर बंद कर दूंगी, इस पेवकू फ्लटकी को कैसे समझाओ समझ में नहीं आ रहा है, मौसम ठंडा है, कुछ ओड क्यों नहीं लेती, मुझे ठंडा ही लग रही है, तुम ओड भूलो, कुरू थेया पक्तिशृ है, ये क्या करो हूँ अर्य वहां, उसकी दिखा दे हो हुआ, तस वांख । लेयां, तो एक आदमी उसे घूरे जा रहा है, बता क्या करो पहले है, बहले ही मेरी अभी तक उस्से शादि नहीं हुआ हूँ, अब ब्सक्त हुए। लेकिन है तो लवर कुछ तो आइडिया दीजै रहिव Jobs गुरु इससे तो पुछ करी कलती कि मैने लग फिस्ट देखो सामने दीदी की चट्टी दिखाई दे रहे उसे कहोगी अच्छा नहीं लग रहा है ठक ले ओ कि अरे कहो ना उन्से अरुन अरुन दीदी की चट्टे दिख रही है उसको कुछ बोलना शेट दीदी आपका पीचे वाले सफेत कपड़ा दिख रहा है इसमें तो डिदोरा पेटिया स्कुछ अरुका वेटान स्कुछूअद् वीड़ुए विए उसका और सरह आपका है उसका भीचे है जो पा से जोड़ें आपकाको गोड़ेंरे हां तो चिन्ने से एक जरूरी काम से बाल कृष्ण सर से मिलने जा रहे हैं अरे लेकिन वो तो चिन्ने में हैं नहीं मेडम हमने ओफिस में फोन किया था उन्होंने बताया कि वो कनोर गए इसलिए यहां आ गए किसी ने गलत कह दिया होगा वो कल सुबह जरूर आ जाएंगे आप क्लासिकल डांसर भी हूँ हमारी लव मैरेश हुई थी इनहीं के साथ मैंने निर्तिकला में और महारत हासिल की है आज की रात आप लोग यहीं रुख जाएए कल सुबह आप सर से मिलकर ही जाएगा यहां कोई होटल मिलेगा होटल की क्या जरूरत है हमारे पास गेस्ट हाउ मेरे निए जा और ध्यान रखना इनको किसी बात के तकलीफ नहीं होनी जाहिए थेंक्यों मेरे अनुच्छिंत पास मसता है यहे! कैसा लग रहा है? सुपब यहे! कितनी अजीब बात है, इतने बड़े इनरस्टियलिस्ट की बेटी, आम आदमी की तरहे ट्रेन में सफर कर रही है, आपको अपने स्टेटस का ज़रा भी खयाल नहीं है? घर से बाहर निकलते ही मेरा स्टेटस खतम हो जाता है, किसी आम आदमी में और मुझ में कोई फर्क नहीं है, दवाई की एक्सपारी डेट देखनी चाहिए किसी का स्टेटस नहीं, गुणों की तरफ ध्यान दो, स्टेटस भूलो आपके पापा कैसे है? आपकी तरह है? पर बॉक्सिंग में फेल हो गए तो पूरी जिन्दगी दुखी रहोगे जिस तरह आप खुलके बात कर रही है यह मुझे बहुत पसंद है तुम भी तो खुलकर बात करते हो मैं आपसे खुलकर बात नहीं कर रहा हूं आपसे एक बात चुपाई है मैंने और क्या है वो मैं आ यह जो और अध्या अध्याद मेरा पद्धिक रोड़ी मैंने मैंने हैपी रिटेंस आप दे ते चर्वा जश्ट मनाते हैं बूलो कहां से शुरुवात करें मैंने रास्ते में एक थीटर देखा था उसमें रोमेंटिक मूवी लेगी है कि आ कि एए कि वक्त हो गया है घर में मा परेशान होगी ऐसा ही डालक बोलेगी देखना देर हो गई मा परेशान होगी मेरे कहा था ना यहीं डालक बोलेगी उसके साथ रहते हुए मुझे एक एक पल बहुत खुशी मिलती थी उसकी बात हैं उसकी हासी यह सब मुझे बहुत पसंद थे और मैं किसी भी सूरत में उससे अलग नहीं होना चाहता तुम प्यार करने वालों से नफरत करती हो प्यार करने वालों से मैं प्यार से नफरत करती हूँ तुम ऐसा क्यों सुचती हो मुझे वो बे मतलब का लगता है आज सारी दुनिया प्यार को मानती है और तुम कहती हो कि प्यार का कोई मतलब ही नहीं कभी प्यार करने वालों को देखा है क्या चार बार पुकारो तो मुड़ कर देखते हैं उनको पूरी दुनिया आउट ओफोकस देखती है एक बस के रे दो मिनिट भी खड़े नहीं रह सकते लेकिन किस के लिए चार घंटे खड़े रह सकते हैं रात भर बाते करेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे रात खतम हो जाएगी पर बात नहीं फिर दूसरे दिन वही सारी बाते होंगी ये तो अच्छा हुआ, मैं प्यार नहीं करती मैं दो दिन से तुम्हारे साथ हूँ पर सिर्फ दो ही फोन कॉल हुए है एक मैंने पापा को फोन किया था और दूसरा पापा ने मुझे किया अगर मैं प्यार में होती तो 50 calls और 200 messages आये होते खाना खाया, सोई, ब्रश किया कौन सी ड्रेस पहनी है कौन सा रंका निल पॉलिश लगाया है ये सारी सवाल पूछता मुझसे नाखुन कर्टे तो भी बताना पड़ता छीका है तो भी बताना पड़ता सारी रिपोर्ट देनी पड़ती डालिंग, क्यूटी, स्मार्ट ये सब SMS भीजने पड़ते एक भी मेसेज का जवाब नहीं दिया तो गए काम से क्या हुआ, क्यों मुझे बूल गई पसंद नहीं करती क्या इस तरह के 100 SMS भीजेगा मेरे खयाल से प्यार करना लड़की के लिए एवरेस की चोटी चड़ने जैसा है मुझे फ्रीली जीना पसंद है क्या हुआ मैं जानती हूँ बाल कृष्ण स्थर क्या कहेंगे इसी बात का टेंशन है ना नहीं नहीं ऐसा कोई टेंशन नहीं है वहां पर वहां देखो केरला स्पेशिल वहां रिलाक्स करें वहां परे वहां कैसे जा सकते हैं तुम ड्रिंक करते हो ना तुम ज्यादा सोचो मत बी फ्रैंक मुझे आदत नहीं है कभी कभा रोकेशने ले ले लेता हूँ वस वहारी बर्दे पार्टी में मैं कंपनी दूंगी चलो हलो तुम मुझे कंपनी कैसे दे सकती हो हलो आइम टी टोटलर ओकें टी टोटलर येस अंदे से पूछ कर देखो ताज महल कैसा होता है वो क्या जवाब देगा वैसे ही तुम भी हो प्यार के बारे में तुमने एक एक करके हजारों बाते बोल दी लेकिन प्यार क्या होता है यह तुम नहीं जानती यह भगवान, भूत, प्यार सब एक जैसे होते हैं जब तक सामने नहीं आएंगे इनको समझ नहीं पाओगे इन पर भरोसा नहीं कर पाओगे लेकिन जब प्यार हो जाता है मैं समझाता हूं जब किसी की मा मरती है, बाप मरता है, भाई मरता है, बहन मरती है या आसपास का कोई और मरता है तो लोग क्या करते हैं? वो दुखी होते हैं, रोते हैं, लेकिन उन में से कोई भी खुदकुशी नहीं करता, लेकिन प्यार करने वाली लड़की का प्रेमी मरे या लड़के की प्रेमी का मर जाए तो उसके लिए पूरी की पूरी दुनिया बेकार हो जाती है, अरे कोई भी पिपर उठा कर देख उसमें तुम्हें लड़के या लड़की की मरने की कितने सारे सम आचार मिल जाएंगे, इस दुनिया में प्यार से बढ़कर कोई भी चीज़ नहीं है, बता है skirt लोग इस तना समझार दा मैं इगलेकार दा, 대해 मैं प्यार के वारे मंदारा में समझा, लेकिन वह मैं जार रहा यह बेवड़ा है बगवास कर रहा है लेकिन एक बात को प्यार करने वाला खुछ आये मर जाएगा लेकिन जिससे प्रेम करता है उसका बुरा कभी नहीं चाहेगा इसी को कहते हैं सच्छा प्यार प्यार के सामने सब पेकार है और अगर यह प्यार शादी में बदल जाए तो उससे बढ़कर खुशी की बाद और कुछ नहीं होगी क्या फीलिंग है यह थैंक यू एक बात का हूं आपसे बुरा तो नहीं मानेगी क्या है मैं बहुत दिनों के बाद बिना चखने के शराब पी रहा हूं इसलिए थोड़े से अचार का इंतिजाम कर दीजी ना एक पीस हम थोड़ा गुमकर भी जाएंगे तो चलेगा लेकिन इस रास्ते पर मचाँ क्यों वहां एक कुट्टा बैठा है और मुझे कुट्टों से बहुत दर लगता है तुम तो बॉक्सर हो ना फिर क्यों कुट्टों से डरते हो यह सही है कि मैं एक बॉक्सर हूं यह तुम चान या बहुक आरे शुरू कर दिया दूर भागवान बचाना यह इसी तरफ चला रहा है कि मैंने पार था ना तूम बैठो ना तुम खड़ियों तो मुझ अप्छा नहीं लग रहा है बैठो कोई बात नहीं तूम बैठो इस अप्री एक लड़की खड़ी रहा है और मैं बैठा रहा हूं अच्छा नहीं लगता आओ बैठो तुम बैठो देखो प्लीज मेरी बात मान जाओ अच्छा बैठती हूं फिर कुछ मत कहना मेरा वजन 58 kg है उसने जो मुझसे आके दिल में कहा एक सुन्दर सा गूला बाके गीरा कुछ सेकेंड के लिए वो मुझसे दुर जाएगी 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 कंचन माला से Yay कंचन माला कंचन माला तुम मेरे दिल की हो जाने जाना कंचन माला मुझे कर दो काहिरनी जैसी तेरी चा क्यों दूर जाती है तु मेरी चाना जाहे मन पास अब मेरे आजा मेरे हम धन थोड़ा सा रुचा तु जाना माता हूँ मैं तेरे बास तेरे प्यार में ऐसे पागल उड़ता हूँ मैं दिन और रात थोड़ा सा रुच्छा तुझा नमाता हूँ मैं तेरे बास तेरे प्यार में ऐसे पागल उड़ता हूँ मैं दिन और रात तन्नारा थन्नारा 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 थन्नार मेरे ही खरानों में आता हूँ मैं अब तेरी ही दिदार है दिखता हूँ मैं है पर हर दम मुझे को तो ही चाहे वी सासों में तु ऐसा है क्यों दोर जाती है तु मेरी चाना जाने मन पास अब मेरे आजा मेरे हमदम थोड़ा सा रुख जा तु चाना माता हूँ मैं तेरे बास तेरे प्यार में ऐसे बागल उड़ता हूँ मैं दिन और रात थोड़ा सा रुच्छा तो जाना माता हूँ मैं तेरे बास तेरे प्यार में ऐसे बागल उड़ता हूँ मैं दिन और रात कंचन माला, कंचन माला तुम मेरे दिल की हो जाने जाना कंचन माला लो गुरूजी हसती है तो बहुशन दल लगते है और नहीं हसती है तो और भी सुन्द लगते है कहा है वание बच्ची वह मेरे उपर है और मैं उसके नीच लेटाूं अर्ये शादी से पहले सब गलत है गुरु गुरु आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं वो फर्स फ्लोर पे सो रही है और मैं ठीक है तुमने उसे अपने प्यार के बारे में बता है नहीं बताया ना और कैसे बताऊं इसी बात का टेंशन है अभी तो थ्रिल का मजा ले रहा हूं कल सुबह उस तुम यह गोरी की आवाज सुन रहा हो ना हफ्ते में एक बर यहां आया ऐसा होता ही रहता है यह गंपाइट है चंड शो की तरह यहां की आम बात है पहले हफ्ते साथ लोग थे इस अपते में पांच लोग बचे हैं कौन बचेगा कौन मरेगा पता निसलों भी आंसे बच खुआ है नहीं कि अखिए अगेर गो अर्धन को मानों गेना सब को खतम करेंगा गोर्धान उस दिन वो बच गया साले को मान नहीं होगा रवन्ना वो जल्दी मरेगा बहुत जल्दी मरेगा ए इसके खून को रुको ए चलो यहांसे जाओ जल्दी ए जो यहां पर बैठा था वो कहां गया ए भाई उसको लगता था डर मैंने उसे भगा दिया अभी वो शहर के बाहर चला गया होगा दस मिनट में वो यहां होना चाहिए इतनी जोर से मारा कि मेरा कान बंद हो गया अजमल भाई ने क्या बोला फिर से बोलेगा क्या दस मिनट में वह यहां होना चाहिए नहीं तो तेको गोली मार देगा रहे यह तो तेरा फेवरेट डायलोग चलना जाना तेरको बाद में देखता हूं चला टियां से बैदा बै ने धाता क्या खीच के लाफा मारा अब पंडित को इसका भविश्य बता सकता है तुम क्यआ खुशह घुख्यों ऑर देनगे Lande investing को अम यह चुख्या में गूठ இ च पीने चरह बार गक्राव देता है कितना वहां वाई बीस रुपिया तु यहां क्यों गदे की तरह हस में जाकर खेती शुरू करतेगा इसका कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा किस कदर बेच सती कर रहा है मेरी क्या संदीप कैसे हो नमस्कार साथ चल रहा है ना मेरे लिए एक डोसा लगाओ क्या डेली कैसा है तू यह जो पुलिस वाला है इससे पैसे मत मांगना इसे जाने द तूरी का दंदा चौपड के देख ले मजे मैं हूं मैं पैसा नहीं है एज़ेस्स कर लेना अस ऐसे खाने से मरना तुरी में खा रहे ने इसलिए कह रहा है आए उनके लिए बोल रहा है मुझे नहीं जिने शरम होती है वह कभी भी फोकट में नहीं खाया करते हमें पहों है बेशर्म कहीं है सर छो फूगट में खाते हैं वह बेशरम होते हैं मैं नहीं ऐसी बेशरम करने से अच्छा है मेरे ठाअट के वही पानी पीजा मैंस लोसे नहीं पと思いますरी === आये सर आये सर आये सर सम लोगों ने अंतिम दर्शन कर लिये ना अब मैं इनका चेहरा ढख रहा हूँ बैठो ठीक है बैठता हूँ दूसरे देन उस लड़की से तुमने क्या कहा था मुझे बताओ दूसरे दिन सुबैप मैं उसका अंतिजार कर रहा था गुट मॉर्निंग बाल क्रिश्न से राग है एक आदमी ने आकर बताया मैं उनसे मिलूंगा तो भी सेलक्षन नहीं होगा ऐसी बात क्यों कर रहे हो मैं उनसे दो दिन पहले चन्ने में मिला था वाट कितना बरोसा रखा था तुम पर तुम्हारे सेलेक्षन में ना आने से तुम नहीं अफसेट हुए मैं अफसेट हो गया हूँ क्योंकि मैं तुम से सिंसियल ही प्यार करता है और यह बताने के लिए मुझे खास जगह की ज़रूरत थी वाट हाँ मैं तुम्हारे लिए उस पागल औरत के पैरा में गिरी थी मैं तुम्हें एक एंबिशन वाला स्पेशल आदमी समझती थी लेकिन तुम्हें एक आम आदमी की तरह एक लड़की को पटाने के लिए आई लव यू कहने वाले आम आदमी बन गए अंजली मेरी बात सुनो मैं मैं तुम्हारी शक्कल नहीं देखना चाहती अंजली अंजली सुनो मेरी बात सुनो प्लीज अंजली एक मिनिट रुको इससे बड़ी और क्या बात होगी कि एक लड़की दिल को भागई मैं मानता हूँ कि मेरा अमिशन पूरा नहीं हो पाया लेकिन इस बात का मुझे कोई अफसोस नहीं है लेकिन प्यार में हार गया तो इस दुख को परदाश नहीं कर पाऊंगा प्यार दिल में घुसता तो दीरे धीरे है लेकिन जब निकलता है तो दिल को तोड़ कर निकलता है जानती हो मैं तुमसे क्यों मिला क्यों मैंने तुम्हारे मिनियाचर को तोड़ा स्वारी बोलकर के वहां से चला क्यों नहीं गया क्योंकि तुम्हारी तकलीप को मैंने अपनी तकलीप समझा था हम दो किसी का दिल नहीं तोड़ना चाहती मुझे तुम्हारे लिए दुख हो रहा है अभी तुमने कहा मैंने प्यार व्यार कुछ महसूस नहीं किया तुम बिल्कुल सही कह रहे हो अब मैं तुमसे जो कहना चाहती हूं उसे कान खोल कर सुनो गुड बाई अंजली मेरी बात तो सु मुंबई चल रहा हूं अंजली वनना तुमारे घरवाले दस सवाल पूछेंगे मैं एक मेने के बाद इगर पहुंचू तो भी मुझसे कोई कुछ नहीं कहेगा इतना भरोसा है मुझ पर इसलिए मेरे पापा जिस लड़के के साथ कहेंगे उस लड़के के साथ शादी करू कि यहीं तुमारी समस्या मुझे अपने पापा से मिलूआ मैं उन्हें करूंगा और तुम्हारे पापा का दामाद बनकर दिखाऊंगा यह मेरा वादा है है ठीक है मैं तुम्हें लेइचलती हूँ पर किसी भी कारण से अगर वो नहीं माने तो फिर तुम मुझे कभी तंग नहीं करोगी करूंगा फिर थे उयक्तिक तुम मिला इकर किर वो नुझका भी किन अल्व करें ऊच्टार्य बोल रहा हूं हाँ बोल्ड़ खिंग रहाँ है अब्ल़ रमा भाई मैं आपके ऑफिस के निचे आज हुए अब्ल़ भाई मैं आपके ऑफिस के निचे ही खड़ा हूँ अबख कोई कुछ नहीं कर सकता यह पूरी मुंबाई मेरे पॉकिट में है क्याल चालें तरे बहुत मोटा हो रहा है तोड़ा इसका खाना गम कर दो उसकी पापा से मिले थे क्या कर थे वह उस दिन शाम को उन्होंने मुझे रिस्ट्रेंट में बुलाया उनके आने के आदर गंटे पहले ही मैं वहां पहुंच गया था अर्जुन जी हलो सर जो यू लव माई डाटर यह सोचकर उससे प्यार नहीं किया सर मैंने अंजली से प्यार किया आपकी बेटी से प्यार नहीं किया नाइस रिपलाई मैं तुमसे कोई सवाल नहीं पोचूंगा और मैं जवाब भी तुम्हें अभी दे दूँगा सब्लीस तुम हैंसम हो और बाते भी अच्छी करते हो तेंकियो सर लेकिन तुम मुझे पसंद नहीं आए तुमने मेरी बेटी की मदद की इसके बदले में तुम्हारी मदद करने को तैयार हूँ मुंबई में कोई इंडेस्ट्री सेट अप करके दे सकता हूँ या मुंबई की किसी कंपनी में तुम्हें जॉब भी लगवा सकता हूँ तुम जो चाहो वो मुझसे मांग सकते हो लेकिन मैं अपनी बेटी की तुमसे शादी नहीं करूगा सर मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि चेन्ने के लिए टिकेट और रास्ते के खर्चे के पैसे हैं इसमें अंजली चला ए अंजली तुम मेरे इस फैसले से नाराज तो नहीं हो न नहीं बापा मैं नाराज नहीं हूँ सर एक मिनिट सर कोई देखते ही पसंद आ जाता है और किसी को दोस्ती करने के बाद उसके करेक्टर को पैचानने के बाद पसंद किया जाता है सर मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए सर मैं आपकी अर्जुन मैंने तुम्हें एक बार समझाया तुम्हारी समझ में नहीं आया है क्या मुम्हें मेरी क्या तागत है तुम्हें पता है कि अचानक दंगे में उसके पिताजी चल बसे अगर वो जिन्दा होते तो उन्हें अंजली से शादी के लिए कंवेंस कर लेता लेकिन उनके मनने के बाद मैंने ये फैसला कर लिया कि मैं और अंजली एक नहीं हो सकते यह बताने के लिए कि मैं उसके जिन्दगी से हट काया हूं और सौरी कहने के लिए मैं उसके घर गया था अब मैं तुम्हें कभी तक नहीं करूंगा चाहे कुछ भी हो जाये तुम्हारी जिन्दगी में दखल नहीं दूंगा तुम इस सिट्वेशन से बाहर आओ और हसो खेलाओ बस यही मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी होगे और मजो कुछ नहीं चाहिए तुम तुम अपना ध्यान रखना है कि एक मेंट रुको मैं तुम से शादी करूँ लेकिन तुम्हें मेरा एक काम करना होगा मेरे पापा के कातिल को जेल तक पहुचाना होगा मैं अगर उसको कानून के सामने खड़ा करू तो वो आसानी से बाहर आ जाएगा इतनी पावर है उसके पास खुद ही अपना गुना कुबूल करके खुद सरंडर हो जाए कोट के सामने तभी सजा मिलेगी उसे तुम उसे सरंडर करा सकते हो ना अगर तुमने ये किया तो मैं तुम से शादी करूँग उसके बाप को किस ने मारा उसके करेक्टर को पैचानने के बात पसंद किया जाता है साथ इससे पहले कि वो मुझे मारने की कोशश करे हमें उसे खत्म कर देना चाहिए इस सब काम के लिए मेरे पास टाइम नहीं है अन्ना गाड़ी आगे लो गाड़ी आगे लो इससे बात कर रहे हो बता है ना गोवर्धान अब फैसला तुम्हारे हाथ में तुम पुलिस में सरेंडर कर दो तो अंजली मुझे मिल जाएगी पुलिस को जाकर बता दो कि अंजली के पिता को तुमने मारा है जाओ तुम क्या सिर्मानने पिटने की भाषाई जानते हो तुमने कभी प्यार किया दो प्यार करने वालों क्यों किया तुमने बोलो जवाब दो अगर वापस यहां देखा तच्छान ले लोगा रामनना तु जितना भी बड़ा हो मैं तुसे डरने वाला नहीं हूँ मैं अपनी बात मनवा के रहूंगा पारश्मनी को क्या हुआ बोलो ना क्या हुआ इसका मतलब तुम अंदर नहीं गया भीड को देखकर शराब पीकर रोना शुरू कर दिया बस यही कामे यही कामे चरह दो यहां से बेवड़े लोगों की दुनिया में कभी कमी नहीं होगी बहिया मनी भहिया यह क्या हो गया इन्हें किसी ने इन पन नीमबू खुमा दिया क्या तो मैं क्या करूँगा बोलो अब इस तरह से नाच क्यों दिखा रहे हो दांसाप करना है क्या कोंने यह आंटी है ठीक है राउंड मैं और यह तून्गा एक हाथ प्रकाम नहीं कर रहा है पिर भी बात कैसी कर रहे डेखो अब हो यह सीडी देंप किने के रहे हैं आप दोनें की और यह 10 सब मात करते हो तो फिर यह दो MOR मात कैसे बनाया जाए Widore भाई साब भाई साब सीडी में आपने जो बताया था उसी फार्मूले से खाना बना के लाया हूं जरा टेस्ट करके दिखाओ मूह तेड़ा हो रहा है चिस तरह जलेबी तेड़ी मेड़ी वंची अरे ऐ ऐए कि ऑ इनने क्या हो रहा है भाई आप लेट इस तुम ने कभी प्यार किया रहने पिटें की बाशाई चाहिं दो प्यार करने वालों को आलग क्यों किया इतुमने रमन्ना, रमन्ना, भाया, आप चले जो में टेक्सी से आजोओंगे, ठीके मैम, रमन्ना, रुको मैं आ रही हूँ, रुको मैं आ रही हूँ, कैसे हो तुम, मिलूँगे नहीं, बात नहीं करूँगे, यही का था न तुम्हें, देख अभी तक जिन्दा हो, मरा रहीं, तेरे सामने खड़ा हो, मैंने भी दूसरी लड़कियों की तरह गलती की, घरवालों को बताए भी न, तुमसे प्यार तो कर लिया, लेकिन वो हिम्मत घर जाते ही खत्म हो गई, तुमसे प्यार करके तुम्हारे साथ ही सिंदगी काटती, तुमसे ही शादी करती तो, आज र अंदर से खुश होने वाले सैडिस्ट हैं, वो हर रोस मुझे दुखी करता है, मुझे ठर है कि वो मेरे बच्चे को मार देगा, अपनी किसी दोस्त के साथ मन खोल कर बात करने के इच्छा हो रही थी, तुम्हें देखते ही अपने आपको रोक नहीं पाई, चाहे तुम मुझे से नाराज हो, फर मेरे बच्चे से तु नाराज मत हो, इसे छू कर तो देखो, इतना भी नहीं पूछोगे कि ये लड़का ह कि ये ये लड़की, ये ये लूग, पक्रोना! कि ये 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 से घचे से लिए ये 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 मुछोगे के एमिमाे के लिए लीये से छिए करेंगों हो, इसे लिए ये मुछोगे कैस्टाइक कि अजसे से एले ही तुमि 있습니다. ठीक है ठीक है हाँ बताता हूं हाँ बताता हूं जॉन का फोन था कांगो से पार्टी आई है चूबस स्टेंड पर मिलने को कह रहा है वहां नहीं मिलेंगे कहां मिलना है मैं बताऊंगा फोन करके बता देंगे इतना पिटने के बाद भी आपसे मिलने की जित कर रही है सुनी नहीं रहा है अमारी बात क्या चाहिए बोल तुम सरेंडर कर दो अभी मैंने उस बुढ़े को गोली मारी थी किसी भी पुलिस स्टेशन पर कंप्लेन निखवा दे चल जा इस केस में कोई भी आई विटनेस नहीं है और ना ही कोई सबूत है तुम सरेंडर करोगे तभी केस बनेगा जानती हो नो चल अगर दुबारा तुम्हें खुच चाको मार दूंका तुझे यहां मारे का यहां मारे का क्यों बैटिंग कर रहे क्या वहां का तो जान नहीं जाएगी यहां पर काटोगे तब जान जाएगे आपको पूटाव जल्दे जल्दे लाओ जल्दी लाओ अन्ने डालो मेरी बात सो, तुम लोग तो कुछ बोलो, उस लड़की का नाम क्या है, क्या नाम है उस लड़की का, क्या नाम है उस लड़की का, अंजली, क्या करे थी वो, तू उसे मिला था न, मिला था न उससे, क्या करे थी वो, गेटवे आफ इंडिया वहां पर मेरा इंतिसार में थे थे हैं थे हैं मैंने सुचा था कि रमन्ना कोई आम आदमी होगा पर वो तो बहुत बड़ा आदमी है उसके पीछे इस बहुत बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है आसानी से गलती मान ले जेल चाहिए कि अचला जाए वो ऐसा आदमी नहीं है अंजली अंजली मैंने अच्छी हो मैं अच्छी हूं सर्थ है मैंने पेपर में पड़ा था कि तुम्हारे पापा का देहां दो गया आम वेरी सॉरे इस वो क्या अंकर यह कौन है इतना स्मार्ट लड़का अर्जुन मैं इन से शादी क करने वाली हूं हेलो कॉंग्रेचुलेशन क्यों थांक्यू फ्री होते ही मैं तुमसे मिलने आओगा वाय अंजली वाय अर्जुन बाय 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 क्यों तुम्हें सप्राइज हुआ कुछ भी हो मरे हुए लोग कभी वापस तो नहीं आते फिर हम क्यों दुखी हो आज से हम ह बाइक पर मैं रोड ट्रिप करूँ मैंने पापा से पूछा उन्होंने कहा शादी के बाद अपने पती के साथ बाइक पर घूमना अब तो तुम मिल गया हो तो चले अंजली तुम ही यह सब कुछ मत कहो बस चले मैंने तुछी दिल से मेरी अपने दिल तुछ पी ही हाँ ने सार किया दिल में तुही मेरे दिल में मेरा सब कुछ दे रहे अब इकरार किया मेरे चले रहे दिल में तेरे तुछ पी है अब तो रग मे मेरे यह काफी है मेरे लिये जानम तुब बता दे मुझे क्या तेरा हुँ मैं ओ हम्दम इसल में तू बसकर तू बसकर चगाया चगाया चाहते मेरी जान इसल में तू रचकर धड़कन में तू बसकर तुछ को ना शोड़ों में कभी ना मेरी जान मेरा दिल चुराया साजन पता चलाओ ना मुझे लेकिन तूझे बिल के पालम खुशी हुई मुझे तेरे सपने क्या है बता मुझे उनका पूरा मैं ही करूं कहाँ मेरी चाजन तेरी कसम कोई और नहीं है दिल में तेरे उसमाई है अब तो रगने मेरे ये काफी है मेरे लिए जानम दू बता दे मुझे क्या तेरा हूँ मैं ओहम दं ए ello चेयर प्राप चेयर प्राप किरफ प्राप तुम्हें खर लैंडो कि आप मुझें कुछ समझ में Якपया जना प्रावट आप झांदंगर मैं भिचिगस थी खीची खीची से तेरिया ये अकिल अपन मेरा नहीं कटी साजन बीदे दिन हे उतो सनम राते कटी नहीं तेरे बिना कुछ नहीं सूझे हाँ लम्हा कटे नहीं तेरे भगे मेरे हम दम मेरे तेरे हम कोई और नहीं है दिल में तेरे तु समाई है अप तो रग में मेरे ये काफी है मेरे लिये जानम तू बता दे मुझे क्या तेरा हुमेद ओ हम दम इस दिल में तू मसकर तू मसकर चाटाया चाटाया चाहते मेरी जानम इस दिल में तो रिचकल धर्दम में तू नजकल तुछ को नाशोड़ों में कमीना मेरे जान तेरी ही हुँ में है राहम क्या करू मैं नजरे मिल गई तो तब से ही डरू मैं अर्जुन आज मैं पूरा दिन तुम्हारे साथ थी कैसे लगा उस दिन में बहुत खुश था आज का दिन मेरे लिए बहुत खास है आज के दिन मुझे जो खुशी मिली है उसे मैं कभी नहीं बूल सकता सिर्फ एक दिन रहने से तुम इतने खुश हो रहे हो अगर यहीं खुशी जिन्दगी पर चाहते हो तो रामन्ना को सरंडर करवाना होगा आखरी सास तक मैं तुम्हारे साथ रहने के लिए तयार हूँ वो मुझे मिले इसके लिए तुमको जेल जाना ही पड़ेगा अपनी आखरी सासे गिंद रहा है ये लड़का फिर भी तुम्हें सरंडर करने की सला दे रहा है रमन्ना बस हुकुम तो करो इसके साथ साथ उस लड़की को भी खतम कर डालता हूँ वरना ये तुम्हें तंग करता ही रहेगा शरम नहीं आती लड़की को मारने के लिए अर्जोन ये बता लड़की कहा है मैं उसे मिलना चाहता हूँ और उससे समझाना चाहता हूँ कि उस दुन जो कुछ हुआ वो एक एक्सिडेंट था तुम्हारा जिंदा रहना ज़रूरी है तुम दोनों को मिलाना इज़ान ये तुम क्या कर रहे हो साउट अफरीका की पार्टी 25 करोन लेकर अपना इंतिजार कर रहे ये वरिकार में ये तुम टाइम खराब कर रहे हो मैं अभी इसे खतम तो जानता है रामना का भाई है कोई बच्च वह रहाए, ओने जी जाए, और डूप रहाए, और बच्च वहाँ । स्मय कोई बच्च आए बच्च अन्ये वहाँ, और बच्च अे बच्च, वह बच्च अन्य जा fifty people, heo, estou to the car, stop around! तुम उसे गाड़ी से उतारो भाई वो आपका भाई है उसे भरती करेंगे उसको नीचे उतारो पर भाई हॉस्पिटल तो बगल में ही है चलो रुल कौण कौण वां पुल कौण कौण पॉप कौण पुल हॉप हॉप अई जो करने क्राँ चुप नहीं खुनी टॉर्व दोक्टर टॉफ और दो क्वा गवा क्योंड्गर्द्व beiden माइफ मैं करेंड कौछ दोक्टर क्रिमिनल कर सो है पहले चाब ऐफ्सक्राव दौक्टर्ण के लिए संदहिआ मुलुज नियुक्त पूछ único अभी कोडराना है समस्तानी तु लावथ डॉक्टर को नाम पूछो तुमारा नाम क्या है वाटब डॉक्टर के बच्चे कितने और आड्रेस पूछो तुमारा एड्रेस क्या है थूंप कैना क्या आप और चारे हो अब लें भगवान हो नर्स टेकिम अमर्जनसी बाबा आपका भला करें बाबा रामणना की मिटिंग खतम होने वाली है अगर हम वहां नहीं देखे तो अपन गए काम से चलो जल्दी करो पार कियों ब्रदर सिस्टर सब अच्छी है कि नहीं बोलनी तो हॉस्पिटल बदल दिंगे अरे अरे कुमाप करते यार्ज ये ले दूद्ध पीले उन बहुत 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 बैग यह ना इससे पीएगा तो वापस बन जाएगा क्या हो रहा है यह बताने यह ऊस्पिटल है बढ़ गयता है इसका मूह ठीक कर रहे हैं बैठी यह देखिये चीहीं सब्सक्राइब कि अ है अरे वावावावावावाव डॉक्टर जीत गई क्या बात है देखा चलो चलो सब लोग बनाई दो बनाई दो कि यह मैं सोचना कि तुम अपनी वर्दी का फाइदा उठाकर किसी भी लड़की के साथ कुछ शुश्में कर सकते हो तुम्हारी मौत बहुत नजदीख है तुम है यह हो एफ है तुम इतर आओ इस तरह नाम क्या है को और रयता है तुम सब सब यह रमना का छोटा बाइए तुम अरे रवन्ना का भाई है तो वही नाग वही आंके हैं एनिवेज आम अशोक दिवारी रवन्ना नाराज मत हो अर्जुन तो तेरा भाई है ना जो मर गया उसे भूल जाओ वह सिंदा है यही चुपरे वह क्या है रोड पे पड़े किसी को हस्पिरल में भरती किया और उसे बचा लिया यही कह रहा है है ना आपका भाई प्यार के लिए जान देने के लिए तयार हो गया था सच्चा प्यार कर रहा है वह हमने पहले भी मदद की है ठीक है काम करता हूं उसके पापा को गोली मैंने मारे थी यह बता कर मैं सरेंडर हो जाता हूं फिर वो अपनी इच्छा से उस लड़की से शादी करके खुश रहेगा उसके कुछ दिनों के बाद तुम लोग मेरी जमानत करवा देना रामना बहुत अच्छा रामना मैं यही सुनना चाहता था क कोई एविडेंस नहीं मिलेगी खुच सरेंडर कर भी लिया तो केस कोट में फेल हो जाएगा दस दिन में भाई की जमानत हो जाएगी जमानत मिल जाएगी मिल जाएगी तो दॉचल सब्सक्राइगे जमानत में ठीक तीरे घर के नीचे एए चलो निकालो हत्यार चलो बारो उसको गाड़ी से निचे उतरो रमन्दा मैं खुद तुम लोको को दिखाएंगे रमन्दा हम से बहुत बड़ी भूल अगई जो हमने तेरी शिफारिस रमन्दा से की उसने हम सबको गोवर्दन के सबने डाल दिया उसके आज में बहुत मारा कैसे भी जान बचाकर यहां तक पहुंच पाया हम लोग क्या रहे भुखर लोग मैं अभी-भी सबजी लेकर आया हूं और त करता हूं पर इसका मतलब तुम लोग गुंडा गरती छोड़के यहीं पढ़े रहोगे क्यों रे तुम लोग हमेश्या मेरे बुलाने पर यहां आते हो जब मैं कहता हूं आओ खाओ जाओ तब आते हो और खाकर चले जाते हो कभी किसी ने बताने की कोशिश की रामन्ना को क कि अर्जुन उसका भाई है वो उसकी मदद करें क्यों रे भूख के मारे बहरे हो गया है उसके कान पर लगी है मैं तुम लोग को रोज चिकन मटन खिला रहा हूं फिर तुम लोग इसका कान क्यों खा गए बे सबका कारण तुम हो हम तुम्हें नहीं चोड़े कारण तुम हालो रमना फस्किया है गोवर्धन को पता दो भाई रमना फस्किया वह वहां से भागना नहीं चाहिए वहीं खतम कर दो उसकी मौत इतनी भयानक होनी चाहिए कि कोई सोच भी ना सके अगर मैं चाहूं तो भी तुझे फसा सकता हूं सब लोगों की नजर तुझ पर है और वो लोग तुझे देखते ही गोली मार देंगे बच्पन में तुने मुझे मारना चाहा लेकिन किसमत से बच गया लेकिन आज सोचता हूं काश मर गया होता तो आज ऐसे मर मर के नहीं जीना पड़ता और मेरा दर्द क्या है तुम अच्छी तरह जानते हो तुम्हारी वजह से अंजली मुस्से दूर हो चुकी अरजन तुम्हारे पास्पोर्ट दो तुम और मैं ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं ठिकर और वीजा का बंदो बस कर दिया हैं वहां जाकर शादी कर लेंगे और बच्चे भी वही होंगे कि वहीं सेटल हो जाएंगे मेरे दोस्तों ने सारा अरेंजमेंट कर दिया है कि यह लो कि अंचली मैं सीरियसली कह रही हूं अर्जुन उसे सरंडर करवाना मुश्किल है यह बात तुमने ही कही थी और दूसरा कोई रास्ता नहीं यह लो अर्जुन उसे इस गण से गोली मार दो मेरे पापा को मारने वाला खुशी से जीर आई इस बात को मैं जील नहीं सकती हूं यह काम कर दो क्या सोच रहे हो मैं अच्छे से जानती हूं तुम उसे नहीं मारोगे तुम मारना ही नहीं चाहते यह सच है ना रामना तुम्हारा भाई है ना कि प्रावन ना मेरा भाइ यह सच है पर उससे सरेंडर करवाऊंगा तुम उसे भी चाहते हो और मुझे भी चाहते हो रामना एक सेक्ड में मर जाय ऐसा मैं नहीं चाहती उससे जिन्दकी भर सजा मिलने चाहिए यही मेरी इच्छा है अंजली मेरी पास समझो अंजली उसे सरंडर करवा दूंगा यह कहकर जूटा वरोसा दिया तुमने प्यार करने वाली अगर तुमहारे आखों के सामने दर्द का पता चले harsh its release the कि तुम्हें कैसे समझां कि मैं तुम्हें दोखा नहीं दे रहा हूं यह देख रही हो हाथ काट के बहती हो गया था बहूत केमूंसे आया वो मुझे भजपन में मानना चाहता था वो मेरी जरूरत नहीं है तुम मेरी जरूरत हो मैं ऐसी के लिए लड़ा रहा हूं कि अधिने एकस्पेस वानवान सीवोवान काटपाम नमबर चार पर एक खटे में पहुंचने वाली है तुम्हें नहीं बताऊंगी कि तुम्हारा मूद ठीक नहीं है मैं तुम्हें सबकुल समझा दूगा मुझे फोन करना आज के बाद कभी फोन भी नहीं करूँगी तुम्हारा और मेरा संथैंस सिर्फ समय क्ました है इसके बाद तुम कभी मुझे मिल भी नहीं सकते रामान ना अरेस्ट हुआ तो मीडिया के लिए बड़ी न्यूज होगी जिस दिन ऐसा होगा उस दिन मैं खुद ही तुमसे आकर मिलूँगी अंजली क्या यह मेरी सजा है नहीं यह फैसला है मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकते ना तो ठीक है करके दिखाओ अपने निधारिट समय से दो घंटा देरी से चल रही है धन्यवाद कैसा अनौसमेंट है यह मेरी ट्रेन दो घंटे लेट हो गई है तुम चले जा औरजुन आज के बाद पता नहीं तुमसे कम मिलूँगा कम से कम यह दो घंटे मेरे साथ बिता लो प्लीज धड़के दिल, धड़के दिल, दुख में तेरे धड़के दिल, दूरू मुझसे अभू नाचाना, तेरे बिनाभी मुझे नाचीना यो दिल मैं मार के खंचर, मुझे ना तड़पा मेरे हम्दम, नहीं जी पाऊंगा तुझ पे, मेरी बात मान ले ओ जानम दुनिया से अभ नहीं डर के, तेरा साथ न छोड़ूगा मर के, नहीं लगेगा तेरे बिन अभू मन, मेरे दिल ये सुन ले सदा जब ही मैं सोता हूँ, ख्वाबों में मेरे आती हो आके मुझे सेने से अपने तुम लगाती हो सपने में चलने की आहट कोई कानों में धीरे से मेरे दिल सदा तु सुन ले तो बाई, मैं जा रहे हूँ एक मिनिट रुको, तुमारे जाने से पहले मैं जा था मेरे अंजली इसी दुन्या में कही है, लेकिन वो कहा है? इसकी मझे कोई जानकारी नहीं है मुझे अंजली को पाना है उसके साथ जीना है मुझे लेकिन यह सब तभी होगा जब तुम सरेंडर करोगे नहीं तो इन सब को तुम्हारे बारे में बता दूँगा मैं यहाँ हो उपर आजाओ चलो उसको पकड़ो उन सकताँ पक्राइ को ुर्ण करा बार करा दिए दो पूहाँ। कर दो कर दो ए मैं है अपाँ कर दो कॉछ निए राकिंगी कर दो कि अव एला बबड़स कि अव्बड़स कि अपाँ राकिंगी कि अव्बड़स जिस रमना को बच्पन में देखा था, अब ऐसा नहीं हो मैं मुंबई में मेरी पोजेशन के है पता है, सबी जगे पे मेरा कंट्रोल है रियल स्टेट में किंग हो, सत्रा बिजनेस, दस घैर कानूनी, साथ कानूनी रमना से सभी डरते हैं, ये सब छोड़कर एक अंजान दड़की के लिए मुझे जिल की रोटिया तोड़नी होंगी चुप चाप गाउं वापस चला जा, वरना तू मर जाएगा कब तक कैसे परिशान होते रहोगे, तुम तो फाइव स्टार होटल के मालक बनना चाहते हो ना तुम मेरा ब्रेन वाश करने की कोशिश कर रहे हो, मैं अच्छी तरह जानता हूँ, असली मुद्धे पर आजाओ ठीक है, सिधा मुद्धे पर आता हूँ, तुम्हें इस गैंग से निकालने के लिए मेरे पास एक आइडिया है मेरे पास एक सोपचास आइडिया है, लेकिन एक भी आइडिया काम कर नहीं है, पिछली बार लगाया था आइडिया तो पकार कट गई थी, तेरा आइडिया लेकर फसना नहीं चाहता अरे यार गलत मस सोचो, रमना जेल गया तो तुम क्या करोगे? देल गलास चावल कम डालूँगा तु, रमना जेल चला जाएगा, तो गेंग बिखड जाएगी, तुम आजाद हो जाओगे सही कह रहे हो, इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? रमना का सेल फोन आदे गंटे के लिए चाहिए ये, वो क्या भाड़े की साइकल है क्या? जो आदे गंटे के लिए ले जाने देगा? अगर उसे पता चला, तो लोग काट देंगे हमको ये लो, एक रुपया, पीसियो जाकर फोन कर लो और रमना की फोन की बात को भूल जाओ बिना मेहनत की कुछ नहीं मिलता क्यों, तुझे और तेरी लवर को खुश रटने के लिए मैं अपनी जान गवादू कैसी बात करता है तू? कार में नहीं चलना है? रमना की तरह बड़ा आदमी नहीं बनना है? मुंबई पे राज नहीं करना चाहता? तू चाहता है न हिंदुस्तान में लोग तुझे पैचाने? कोशिश करता हूँ, जरूर मिलेगा, सेलफोन जरूर मिलेगा लेकिन एक बात साच है, तेरे जैसे आदमी ही मेरे जैसे भोले भाले आदमी को चोरी करने पर मजबूर करते हैं सोच मढ, जलती जा, कुइट, कुइट, कुइट , सेलफोन को उठाना पड़ेगा उठा, okay., Chance को खाने के चमबज की तो ना टेबल पर रखा है, अब क्या करूँ , आरे अब पकड़के मार साले को मार डाल काट दे काट दे उसे में क्यों चिल लए रहा है हमारे साथ काम करने ह Mai हमें धोका दे रहा है उसे मानना चाहिए कि नहीं है तो यहां क्यों बाइख न ले जाने के Abgeord . कशीआ नले कि यह यूंट कर हूं नहीं करता है कर और किन दोर नी पार रहा हूं टोgl difference अरे वापरे इसमें लड़की का नमबर ढूंड रहा है वो लड़कियों से बहुत दूर रहता है और दिटर मुलीधर का नमबर तुम क्यों बास का नमबर ढूंड रहे हो मेरे सारे डॉकुमेंट्स, एस अन डेट, टोटल और जिनका हिसाब नहीं लिखा है, बैंक अकाउंट्स, प्रॉपर्टी, डॉकुमेंट्स, सारे के सारे डिटेल, एक पेंडराई में डाल कर मेरे ओफिस में लियाओ सर, जो काम आपने बताया है, वो बहुत बड़ा काम है, उसमें काफी समय लगेगा, आप ऐसा कीजिए अपने किसी आदवी को हमारे ओफिस में भेद दीजिए, आपका जो मनी है, उसने हमारा ओफिस देखा हुआ है, जो मनी है, जरूरी काम से अंधरा गया है, चाहे जितनी मनी बनाना छोड़ दो, यह सब प्लानिंग क्या कर रहे हो यह बताओ, वैसे तुम्हारा प्लान गलत है, वो कैसे, मनी तो मुंबई में है, अगर वो ओडिटर मनी को फोन कर देगा, तो हम तो फस जाएंगे ना, तुम सही कहा रहा है, वेट करो, अब मैं रमन्ना की आजमे मनी से बात करता हूँ, ए, सेलफ़न बोल गया, गाड़ी वापस ले चलो, एश, रामन्ना, बोले रामन्ना, ए, मैं जो बोल रहा हूं सुनो, तुम इसे वक्त आंधरा के लिए निकलो, और वहाँ पर गुंटिकल में उत्रो, और बड़ा साठी का लगा कर पंडित बन ठीक है, जा बेटा, जा, तेरा इंतजाम तो कर दिया मैंने, सक्सिस, लग, यह क्या, वापस रमन्ना के रूम में रख दो, ए, रमन्ना के रूम में वापस रख दू, उससे अच्छा तो मैं जा के ट्रेन की पटरी में लेट जाओ, मैं क्या रमन्ना की बीवी हूँ जो उस आने का प्लान बना रहे हैं, या मुझे फसाने का, रमन्ना के आने का टाइम हो गया है, जल्दी जानी तो तेरे फाइस निकल जाएंगे, आप सेलफोन भूल कर सले गया तो मैं देने के लिए बाहर गया था लेकिन जब बाहर गया तो आप दीके नहीं तो मैं यहां आगा, पिज दर्वाजा बंद करो हालो हां मनी कहा हो तुम रावन ने किसी अर्जन काम के लिए मुझे अंध्रा बेजा है ठीक है कोई बात नहीं बात मैं मिलेंगे विजिलन्स यह आप क्या कहने मेरे पैस कुछ नहीं है घवार पकी खबर है प्लीज कोपरेट विजा आप इंक वाजी के बाद ही जा सकते हैं नहीं यह तो मेरी बास सुन क्या कोई सिक्रेट मैटर नहीं शुक्रवार को बारिश होने वाली ना होई मैटर है यह तुझे कैसे पता चला अरे हाँ मुझे सब कुछ बता दिया घ्रिक है बॉक्स ले लिया मैंने उसे हिंदी पर समझा दिया पर वो समझा नहीं बेवकूब कहीं के आंधरा में जाकर हिंदी में बोलेगा तो कैसे बता चलेगा अरे नहीं फिर तेलों में कहा शुक्रवार को बारिश जरूर एक वैसे नहीं पूछना है जैसे मैं कह रहा हूं वैसा पूछना जब तुम वह जाएका तुम टुम पर बॉंग करते रहों जो कैसे देते किसी और के साथ भाग जाएगी क्या का तुने राने वाले शुकरवार को मेरी औरत किसी और के साथ भाग जाएगी ये कहरा है तू कि ये वो कुछ का आका, वहीं बोल रहा हूँ मैं शेक्षेए परो इसको! भार फॉर मंग करें पॉन ले लो ह हाँ ये लो तेंक्यू. अहे, रमन्ना का भाई, इधर क्या कर रहा है? तेरे भाई ने कुछ देने के लिए बोला है क्या? येस. क्या रॅह्त्प्न आ सेुर्ण एक क्या है? तो सक्ते ऐप्या कर मुपोड़ ग्सरोणने का कर दो ठीड़ी, रहगा कर दूंटा क्यों डूंडा का जोड़ामिताने एप dive बेर से के का जानों मुदुदू उसको धोका दिया तुने और डीटर को भसाकर आइटी पर वादी तुने रेट परवादी तुने रेट परवादी रमाना तुमसे बहुत नाराज है ये लो रमना का फोन बात करो तुमसे रमना खुण अबस इतना काफी है अभी हग आप जो देख रहे हैं यह अशिस्टंट कमिश्णर का बंगला है यह बंगला मरीन ड्राइब में है मुंबई की सबसे महेंगी जगा पर है अभी इस बंगले की कीमत तीन करोड रुप्या है 25,000 रुप्या हर मैंना कमाने वाला इतना बड़ा बंगला कैसे खरीच सकता है इससे यह बात साफ साफ पता चल चुपी है चड़ा मैंने तो यह सोचा था कि कमिश्णर साहब आज हमें बहुत डाटेंगे लेकिन यह तो उल्टा हमें पार्टी दे रहें आज कुछ समझ में नहीं आ रही बक्रे को बली चड़ाने से पहले हार पहना कर पुजा करते हैं उसी तरह है यह मिस्टर मैथ्यो जी हमारे डिपार्टमेंट में से और कितने लोग रमना करेंगे आपको पता है शरम यजोब अर अब पता चल जाएगा और कितने लोग इन्वाल्वड हैं उन सब को डिसमिस कर देंगे खाओ खाओ जी सिर्फ उनको डिस्मिस करने से कोई फाइदा नहीं होगा पहले उन लोगों के बैंक बैलेंस एक्स्ट्रा मेरिटल अफेयर प्रोपर्टीज यह सब चेक करो ज्यादा मीटा मत खाओ नहीं तो फिर शुगर की बीमारी लग जाएगी सर अब सबका ज्यान रखते हैं पाई डॉक्टर है त्रिवंत पुरम में हाँ हाँ इसलिए सर सर आइम वीर फॉम नागर कॉर्डर इलाके में सर एक्चली वाट यू प्लैनिंग हिंदी में बात कीजि किसी को पर्मिशन की जरुरत नहीं है सबको मेरी पर्मिशन है दूसरा मुंबई से अंडर वर्ड का नाम और निशान मिट जाना चाहिए सर इन फैक्ट वेरी करेक्ट सर बट सर अभी आप नहीं नहीं आये हैं यहांके आधे क्रिमिनल्स को पुलिटिकल सपोर्ट मिलाए हा पता नहीं कैसे मीडिया वालों को इस सब पता चल गया अभी अगर हम एंकाउंटर करते हैं तो डिपार्टमेंट के करप्ट ऑफिसर का पता नहीं चल पाएगा सर और हमारे डिपार्टमेंट पर मीडिया वाले थूकेंगे अभी तो वह बजगया सर लेकिन हमारे डिपार् जरू हो जाना चाहिए हम जरूर करेंगे क्यों Thomas यह हो सकता है ना आप बिल्कुल हो सकता है sir squad boys are you ready कि है कि कि अ कि अ हुआ है हुआ है हुआ है अज़ ए जज़ हैं भ bentcco कर दोडसाओ चांवान अ만 अञान था, आसे जहाल क्यूल," आपगान, olduğипे, हालि, रैना है, सबस्क्राइब और श्वाल, है. लोड़ समय लाए झारम MR2 करता लाए लाए? दो नो हम लो रए ऊगर लो रए का लो नो अगर इा दो इवा内न Travel लगलाए, लो अपैंगे ऊशर बर लो में, का लो प्कालाम! कंपर लो में bedod Рभी gorे जनका लज है थोड़े दिनों के लिए मेरे फोन पर कॉल मत करना मैं तुमसे बात नहीं करूँ मैं जो कह रहा हूं सुरो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है फोन भी ट्रैफ हो सकते हैं तुम तुम रखो आखिर उसने राजनीती दिखा ही दी थोड़े दिन के लिए हमें अपना काम बंद कर देना चाहिए सज का हूं तो रवन्ना कभी कभी डरने में भी समझदारी होती है कोई बुरी बात नहीं है किस पुलिस वले ने तुम्हें ऐसा कहा था मिर्याखों में देखकर बात कर तुम अप्रूवर बन जाओ तुम्हें हम सजा से बचा लेंगे हैं यही का था ना तू कब सरेंडर हो रहा है बोलना शक्क कर रहा है रमन्ना इतने सालों से तेरा साथ दे रहा है और तू मुझ पर शक्क कर रहा है मेरे एगरवान को पकड़ाए जाकर अपने भाई के एगरवान को पकड़ आज जो भी यह हालत हो रही है उसका करण वो है उसी ने ECB को मार कर सारी सच्चाई प्रेस के सामने अगलवाई है पता है तुझे इसलिए नया कमिश्णर आ गया है और्टीटर अरेस्ट हो है कमिश्णर रेट गार्मेंट सब चीजे बंद होने का करण यह है आज जो तु अकेला हो गया है उसका करण भी वह है अब जा और जाकर उससे पूछ क्यों क्या है उसने ऐसा क्यों रमना यह तो कमाल हो गया तुने मुझे फोन किया जब तक तु सामने नहीं है सिंदा रहेगा सामने आते ही तुझे मारतों का कि तेरे को चूट लगी है ना इसलिए तड़ा प्राय क्या कहा था रमना नाम है मेरा रमना से सब डरते हैं कहां तक चुपेगा तेरे सारी दर्वाजे मैंने बंद कर दिये तेरे पास सरेंडर होने की सिवा कोई चारा नहीं है आये असिस्टेंट कमिश्टर साहब एंकाउंटर करेंगे चाती पे गोली मारेंगे तभी तो जान जाएगी क्या रमना कैसी बाते कर रहे हो खामखा क्यों टेंशन ले रहे हो टेंशन ना दो तो क्या करूं पेरे चार आदमियों को गोली मार दी बारा को अरेस्ट कर लिया और आठ लोग अस्पताल में भर दी हैं दस-विस लोग गायव हैं और कह दिया कि गाउंच अगया एक्शन सिर्फ तेरे गैंग पर नहीं गोवर्दन गैंग पर भी लिया है गोवर्दन मारा गया पता है न कमिशनर बहुत नाराज है तुझे एरस करने की जीत कर रहें गुस्सा मत करो मेरी बात सुनों कितने दिनों तक चिपचुप कर जियोगे कहीं फॉरें चले जाओ दो-तिन साल के लिए मुमबई मत आओ क्या कहा, क्या कहा, मुंबई छोड़ कर जाने के लिए कहते हो, इससे अच्छा है कि मर जाओ समझने की कोशिश करो, थोड़ी दिन की भात है, दो-तिन साल में कमिशनर जाएगा और मैं आऊँगा उसी पोस्ट पर, फिर से तेरा राज होगा, और तुझ से सवाल पुछने वाला, यहां कोई नहीं होगा क्या कहा तुमने, अगर उस कमिशनर का ट्रांसफर हो जाए, तो तुम इस पोस्ट पर आऊगे सिनियर्टी के मुताबिक मैं ही आऊँगा, सच में, बिल्कुल सच, फिर तो ट्रांसफर का इंतिजार करेंगे, क्या कह रहे हो तुम, उस कमिशनर को मैं खत्म कर दूगा, कली खत्म कर दूगा, क्या, यह क्या मजाग है, कमिशनर मर गये, तो हंगा मा खळा हो जाएगा, व करेंग कर दूगा, यह कै ये बारिश का पानी तो गिरता ही रहेगा इस बारिश में खेलेंगे सारे हम मिलके चेरे पे खुशियां लाओ यारो सारे मिलके अब आओ खुशियां मानाए हम सारे मिलके अब कुछ भी हो जाए हम होंगे नहीं कभी गुम आओ यारो जुमें मिलके नाचे गाएं सारे हम ये बारिश का पानी तो गिरता ही रहेगा इस बारिश में केलेंगे यारो हम सारे मिलके ये बारिश का पानी तो गिरता ही रहेगा इस बारिश में केलेंगे सारे हम मिलके कर्मों के नीचे तेरे जाँ मिटेंगे नीचा जो है वो आएंगी खुश्या जीवन में जखम सारे भर जाएंगे सोचना क्या है यारो जो करना हो करेंगे जीत होगी जब हम हारी बाजी जीतेंगे अब कुछ भी हो जाए हम होंगे नहीं कभी गुम आओ यारो जुमे मिलके नाचे गाएं सारे हम बारिश में खेलेंगे सारे हम मिलके तेरा जो ये पसीना है ये खुश्यव के ही आसू है चड़ेंगे हम पहाडों पे लाएंगे सब पहारों दो जीवन को खिलाएंगे हम जैसे खिलते हैं गुलाब फारी को बदल देंगे हम जीति कर लेंगे हिसा अब कुछ भी हो जाए हम होंगे नहीं कभी गुम आओ यारो जुमे मिलके नाचे गाएं सारे हम ये बारिश का पानी तो गिरता ही रहेगा इस बारिश में किलेंगे यारों हम सारे मिलके क्यों रमना कमिश्णर की गाड़ी को उड़ाने जा रहा है इस स्पीट से कुछ नहीं होगा 150 की स्पीट से जाएगा तभी उस गाड़ी का कचूमर निकाल सकता है अगर तेरा प्लान सक्सेस नहीं हुआ और किसी वज़े से कमिश्णर बच गया न तो एक बास समझ ले तू गया काम से स्पीट बढ़ा दी क्या अच्छी तरह कॉंसेंट्रेट कर रहा है अब एक बास सुन रहा मना तुझे ब्रेक लगाना पड़ेगा क्योंकि जिस कार को तूड़ाने जा रहा है उसमें कमिश्णर की बगल में तेरी लवर का बीटा बैठा हुआ है अरे हां क्याना में उसका प्रवीन हां वह उसी में बैठा है अरे वहां सामने रोकना सामने रुपाना कि अधर हलो सर मेरी बाइप पंचर हो गए चोटू का एक्जाम है इसे जल्दी जाना है क्या आप इसे जवाहर विद्याले में डॉप कर देंगे इस अंधा वे गोरेगा अधा अधा थेंक्यू थेंक्यू सर थेंक्यू सर मेहुडोन रमना स्पीड बड़ा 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 यार अरे यह माला इतनी पतली है और कितने पैसे मांग रहा है चो मुझसे रमना मेरी बात्तों सोनों रमना बात्त्तत्त डिल्याद 10 वी घंदनी फिल्याद 10 वीच्ट वीच़ याम रमना वीच्चिक वीच्चिक अड़ प्रोड़ी छुद करें दुद करेंग समय करेंगा चुद एाँ में थसे हुआ should be आपकारा प्रेश फाला हुआ है कि अब दॉए जदे दूए कि अपट राई शॉओ सुट ही जड़ा जया जड़ा है कि अ कर दो बहुआ कर दो ! कि अछूह बढ़िएे एकी तूहाइब तूहाँ पादूहाँ तूहाँ बढ़िए लगी सबस्या अब़िए इसलिए अरुछ आपने गलती कर दी भाई क्या गलती की वेड़े दस साल के उम्र से हकेला हूँ मेरी मदद किसी ने नहीं की इन्हीं लोगों ने इन्हीं लोगों ने मुझे एक वक्त की रोटी दी सब कुछ अकेले लड़कर जीता है रमन्ना नाम से लोग डरते है प्रमन्ना एक पावर है लेकिन इसने एक लड़की के लिए मुझे हकेला कर दिया ये मरीया जिन्दार है मुझे कोई फार्क नहीं नहीं भाई ये बहुत अच्छा लड़का है ये तो आपसे भी ज्यादा अच्छा है अरे कैसा प्यार है तुमारा तुम लोग एक लड़की को पटाते हो फिर उसे पागलो की तरफ यार करने लगते हो क्यों? क्योंकि तुम उसके बिना जिन्दा नहीं रह सकते तुमारी उम्र क्या है अभी? बहुत छोटे हो जिन्दगी में अभी बहुत कुछ देखना बागी है सुनो, तुम जो सोच रहे हो वैसा नहीं है मैं मुबई क्यों आया पता है? बच्पन में भागा हुआ रमना हम सब को भूल गया था लेकिन हम लोग उसे नहीं भूले हमें यकीन था वो एक दिन जरूर आएगा उसके माबाप उसका इंतजार कर रही थे लेकिन हमें उसके बारे में कोई खबर नहीं मिल रही थी सब के सब बड़े परिशान थे उसी समय हमने इंडिया टुडे में रमना के बारे में एक आर्टिकल पढ़ा उसमें उसके बारे में सब कुछ लिखा था हमें लगा रमना बहुत अच्छी जिन्दगी जी रहा है लेकिन पुलिस उसकी तलाश में वो क्रिमिनल बन गया है या हमने कभी सोचा भी नहीं था आज जो रमना क्रिमिनल बन गया है उसकी एक वज़े मेरा बचपन भी है यह दर्द अपने दिल में लिये हुए मैं उसे तलाश करने के लिए मुंबई आया यहां उससे पहली मुलाकात कैसे होई पता है गोर्धान मैंने सोचा था उसका भी एक परिवार होगा और उसे वापस चलने के लिए राजी कर लूगा लेकिन जल्दी इस बात का ऐसास हो गया कि ऐसा कुछ भी नहीं है जब उसके बारे में और जानकारी घटी की तो एक बात और पता चली छे यह क्या कर रहा है बच्चे को गोली चला ने सिखा रहा है इसे स्कूल छोड़ कर रहा मैं समझ गया कि उसके दिल में भी कही न कहीं रहा है उसकी जिंदेगी में प्यार के लिए जगह है वो किसी से प्यार करता है अपने दिल में दर्द छुपाए अपनी प्यार की निशानी को वो बड़े ही जटन से पाल रहा है ये सब जानने के बाद मैंने एक प्लान मनाया सच कहूं तो मैंने किसी से प्यार नहीं किया मेरी जिन्देगी में अंजली नाम की कोई लड़की नी है रमन्ना को जो प्यार की कहानी सुनाई वो बिल्कुल जूटी थी ये क्या कहा रहा तुम? ठीक कहा रहा हूँ, ये प्यार की एक काल्पनिक कहानी है प्यार में हारा आदमी कभी नहीं चाहेगा कि दूसरा आशिक भी हारे क्योंकि वो प्यार का दर्द जानता है प्यार के नाम पर रमन्ना को जो कहानी सुनाई थी, वो मेरा पहला जूट था पता है इसकी शुरुवात कैसे हुई उस दिन लड़ाई में रमना के हाथों से एक आदमी की मौथ हो गई थी और उसे मैंने अपनी कालपनिक प्रेमीका का पिता बना दिया मैं जानता था कि अपने पिता के सामने रोती हुई लड़की का चहरा पापा रमना को किसी भी सूरत में याद नहीं रहेगा अंजली से पहली बार मिलने से लेकर उसके साथ जगड़ा होने तक सारी की सारी बातें जो मैंने रमना को बताई थी उसका एक ही मकसिद था रमना के दिल में रहम पैदा करना और वापस अपने साथ ले जाना उसने मेरे लिए चनम लिया है उसका नाम है अंचली मैं अच्छी तरह जानता हूँ किसी न किसी दिन रमन्ना को पुलिस कोली मार देगी उससे पहले अगर वो अपने गुनाह कबूल करके पुलिस के सामने सरेंडर कर दे जब बहार आएगा तो रमन्ना अच्छा इंसान बन जाएगा यही मेरा मकसद है मैं अपने भाई से बहुत प्यार करता हूँ मुझे मेरा भाई चाहिए जिन्दा चाहिए पुलिस के लिए के लिए के लिए के लिए अरजर अरचर अरचर के लिए अर्चर अरचर ए छोड़ने मेज़े तेड़ने नहीं आता छोड़ भाई मेरे कभी अपने भाई के लिए अच्छा काम नहीं किया जब उसे होशा है तो कहना रमन्ना ने सरेंडर कर दिया है नहीं उसके भाई ने सरेंडर कर दिया है अच्छा बनने की कोशिश करना है जल्दी वहर आओ अप्याओ जब दोक्टर को बुलाओ मैडम इससे आगे रास्ता नहीं है शादी का मेंडर बस बाजू महीं है इस इकसर मारा है यह क्या कर रही हूँ बढ़ गई है बच्चों को कंभल तो ओढ़ाईए जाई अंदर जाईए ए मीनल मेरे बड़े बेटे की शादी करवानी है सच कर रही हूँ मैं यह लेटर पढ़के सुना तो ले जोर से पढ़ना मेरी प्यारी मा रमन्ना का प्रणाम आप कैसी हो 27 दिन और लगेंगे मुझसे मिलने के लिए मैं गुनहगार बनकर आप लोगों से मिलना नहीं चाहता था इसलिए इतने साल लगे आप लोगों से मिलने के लिए अरे यहाँ शहर आते ही मैंने जो दुनिया भर की गलतियां की थी उसके लिए मुझे हाँ दुखने तक मारू मा दुनिया भर की गाली दो मा मुझे माफ कर दो मा एक बार तो कह दो कि तुमने मुझे माफ कर दिया मैं यही चाहता था मा मैं जिस भाई को दुश्मन समझ रहा था आज उसी भाई की वज़े से सिंदा हो अगर वो नहीं होता तो मैं मुंबई पुलिस के हाथों कुट्टे की मौत मरता पापा से कह देना कि बड़ा बिटा आ रहा है ओ मासे जो लेटर में लिखा था वो तो पहले ही पढ़ लिया फिर मुझे परेशान क्यों किया तुम्हें क्या लगते हैं मैं आफालतू कामों के लिए बैठी हो आई बड़ी हो यह लो बेटा अब तक तेरे भाई का लेटर तेरी माने पढ़ लिया होगा चाल वा गली में ख आई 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 तोट गया तोट गया यह सच एजिएट मेरे दोस्त के शादी करें ढून ढून कर यह गिफ्ट लाई थी पर तुमने तोड़ दिया अब मैं क्या करो हालो हालो टेंशन मत लीजिए मैं ठीक कर दूँगा सीरी तो तूटा है इसका देखो ऐसे लगा दूगा चिपका दूगा टेंशन मत लीजिए आप मैंड़ पहुंचिए मैं पीछे-पीछे आता हूं ओके ऑघन वी पाने का Kenneth कर दो दो Нन तो यह रहुंचिए और